जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? स्वागत करता हूं आपके अपने ही भाई के यूट्यूब चैनल PREDICTION RAJA में। दोस्तों अभी हम बात करने वाले हैं bangladesh vs pakistan के बीच में खेला जाएगा तीसरा T20 मुकाबला, उसको लेके डिटेल्स में देख लेंगे। अभी तक पाकिस्तान की जो टीम है वो दो में से दो मैच जीत करके आ रही है। वहीं दोस्तों अगर हम बात कर लेंगे बांग्लादेश की, तो भाई इसके प्लेयर जो है ना, गेंदबाजी अटैक काफ़ी अच्छा प्ले कर रहा है, लेकिन बल्लेबाजी अटैक उतना ही बुरा प्ले कर रहा है। अगर बांग्लादेश बोर्ड पे 150 के आसपास को टच भी करती दोनों मैच में, तो फिर मुझे लगता है कि यहाँ पे पाकिस्तान के लिए भारी मुश्किल खड़ा हो सकती थी। अब देखिए इस मैच में टॉस का भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहने वाला है। आफ्टर टॉस जो भी टीम चेंजेस होगा मेरा, उसका अपडेट्स मैं आप लोग को टेलीग्राम पे प्रोवाइड करवा दूंगा। तो टेलीग्राम पे जुड़ना बेहद ही जरूरी है, जिसका लिंक आप लोगों को दोस्तों टेलीग्राम का मिल जाएगा इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में, सबसे टॉप कमेंट में। तो उसके ऊपर क्लिक करके आप सभी को टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो जाने हैं, या फिर दोस्तों आपको टेलीग्राम पे जाकर सर्च कर लेना है कुछ ऐसा। दोस्तों आपको टेलीग्राम पे जाने हैं, सर्च करना है at the rate pred Raja one two three, spelling थोड़ा ध्यान से देखना है। उसके बाद आपको एक चैनल दिख जाएगा 71 या फिर दोस्तों 70 के सब्सक्राइबर के आसपास, उसी में आप लोग को जुड़ना है। बाकी सारे फेक चैनल है, फेक चैनल से आप सभी को दूरी बना के चलना है। दोस्तों आपको जो दिख जाएगा चैनल, इसके ऊपर क्लिक करके दोस्तों आप सभी को जो है नीचे में दिखेगा ज्वाइन का ऑप्शन, इस पर क्लिक करके आप सभी को ज्वाइन हो जाने हैं। और ऊपर दिख जाएगा दोस्तों वो एप्लीकेशन जहाँ पे मेरे बेसिकली इन्वेस्टमेंट होते हैं। तो अगर आप लोगों के पास इनमें से कोई भी एप्लीकेशन ना हो तो इसके ऊपर क्लिक कर दीजिएगा और यहाँ से जो भी एप्लीकेशन ना हो डाउनलोड जाके कर लीजिएगा। एक्सचेंज 22 का मैंने डिटेल्स वीडियो भी दे रखा है, इसको एक बार जरूर विजिट कीजिएगा कि बाय सेल मल्टीबैगर पिक किसको कहते हैं, आपको समझ में सब कुछ आ जाएगा। और फ्री टाइम में आपके लिए दोस्तों हेलो लूडो ऐप तो है ही, यहाँ पे आप लोग लूडो खेलिए, दिन की अच्छा खासा अमाउंट यहाँ से भी आप लोग निकाल सकते हो। और आप लोग को मैं अपडेट दे दूँ कि रियल 11 ने भी लूडो ला दिया है, तो दोस्तों यहाँ पर भी जाकर आप लोग फ्री टाइम में लूडो अब खेल सकते हो। अब आते हैं दोस्तों मुद्दे की बात कर लेते हैं। दोस्तों अगर स्क्वाड को लेकर बात कर ले तो आपको दिख जाएंगे बांग्लादेश की तरफ से महमूदुल्लाह, मोहम्मद नईम, नजमुल हुसैन सोंतो, आफिफ हुसैन, नूरुल हसन, मेहंदी हसन, अमीमुल इस्लाम, मुस्तफिजुर रहमान, शरीफुल इस्लाम, तस्कीन अहमद, शमीम हुसैन, नसूम अहमद, सैफ हसन, यासिर अली, शाहिदुल इस्लाम और अकबर अली। अब यहाँ पे क्या है ना कि बांग्लादेश की टीम जो है ऑलरेडी सीरीज हार चुकी है, तो ये आपको कुछ अनएक्सपेक्टेड चेंज करते हुए नजर आ सकती है। सेम दोस्तों पाकिस्तान के लिए भी लागू होता है, ये सीरीज विन कर गई है तो अपने टीम में किसी को भी रेस्ट दे सकती है। जैसा दोस्तों आप लोगों ने पिछले मैच में देखा भी होगा, हसन अली को इन लोगों ने रेस्ट दिया हुआ था और पहले मैच में शाहीन आफरीदी को रेस्ट दिया हुआ था। अगर हम बात कर लेंगे स्क्वाड की तो सेम स्क्वाड है, बाबर आजम, शादाब खान, आसिफ अली, फखर जमान बेहतरीन फॉर्म से चल रहे हैं। जैसे हम लोग प्रेडिक्ट कर रहे थे कि स्पिन खेलने में उनको दिक्कतें आ सकती है, लेकिन दोस्तों फखर जमान टॉप फॉर्म में अभी चल रहे हैं। उसके अलावा हैदर अली, हरीस रऊफ, हसन अली, इफ्तिखार अहमद, इमाद वसीम, खुशदिल शाह, मोहम्मद नवाज, मोहम्मद रिजवान, मोहम्मद वसीम जूनियर, सरफराज अहमद को हो सकता है कि टीम मतलब मौका दे दे। रीजन क्या है कि मोहम्मद रिजवान यार लगातार क्रिकेट खेल रहे हैं। आपको बता दूं रिजवान का फैन हो जाओगे, आप भी बोलोगे राजा भाई पाकिस्तान प्लेयर का क्यों फैन होना है, लेकिन दोस्तों जिसके अंदर वो जो मेरिट्स है वो आपको बोलना पड़ेगा।
भाई ये एस में था, इस मतलब समझो ना, मुझे उसका सही से नाम नहीं याद आ रहा है। ये ये समझो कि दो दिन पहले भी, जैसे मान लो इसका जो फाइनल मैच था ना, फाइनल नहीं I think semifinal match था, उससे दो दिन पहले ये बीमार चल रहा था दोस्तों, वहाँ से उठ के ये मैच खेलने आया था और वहाँ भी इसने अच्छा बल्लेबाजी की पाकिस्तान किसके अगेंस्ट, ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट। भले ही इनको हार झेलना पड़ा, लेकिन दोस्तों रिजवान ने वहाँ भी दिल जीत लिया था। रिजवान कहते हैं ना कि अगर आपके अंदर दोस्तों पैसेंस है, आप अगर कंटिन्यू काम करोगे तो आपको सफलता मिलना तय है। आप लोग देखे होंगे जब सरफराज अहमद टीम की कैप्टनसी कर रहे थे, रिजवान को बिल्कुल इग्नोर किया गया था। इसने डोमेस्टिक में इतना रन किया, इतना रन किया, इतना मेहनत किया अपने क्रिकेट के ऊपर, ये आपको दूसरे प्लेयर की तरह जैसे अहमद शहजाद हो गए, मोहम्मद आमिर हो गए, उन लोग की तरह ज़्यादा बोलता नहीं था, ये अपने परफॉर्मेंस कंटिन्यू करता था, उमर अकमल हो गए। लेकिन ये रिजवान के अंदर ये काबिलियत थी, ये बोलता कम था और रन करता था डोमेस्टिक में, इसका आपको परफॉर्मेंस में भी असर दिख रहे होंगे। पाकिस्तान के लगभग सारे बड़े एक्सपर्ट इसके फ़ैन हो चुके हैं, लेकिन जब ये बुरे दिन में था कोई रिजवान का नाम भी नहीं लेता था। यहाँ तक आप कह सकते हो कि पाकिस्तान में अभी बाबर आजम के बाद अगर कोई फाइनेस्ट बैट्समैन है तो दोस्तों वो है मोहम्मद रिजवान। आप बाबर आजम की तुलना में भी इसको रख सकते हो क्योंकि भाई इसके पास भी क्वालिटी है। उसके अलावा मोहम्मद वसीम जूनियर और दिख जाएंगे शाहीन आफरीदी, शाहनवाज धानी को मिल सकता है मौका। इसके अलावा शोएब मलिक, उस्मान कादिर को भी पाकिस्तान की टीम अपने टीम में जगह दे सकती है कल playing11 में। कुछ भी अनएक्सपेक्टेड चेंज आपको देखते हुए एकदम करते हुए दिख जाएंगे कौन सा टीम, बांग्लादेश और पाकिस्तान दोनों। आइए थोड़ा सा हम देख लेते हैं स्कोर बोर्ड पहला मैच में क्या हुआ था। तो पहला मैच में बांग्लादेश पहले बल्लेबाजी करते हुए बोर्ड पे सिर्फ करा किए थे एक सौ सत्ताईस रन पे सात विकेट। वहाँ पे भाई साहब देखिएगा कौन कितने रन किए थे। अफीफ हुसैन ने थर्टी सिक्स किया हुआ था, महमूदुल्लाह छः, उसके अलावा नूरुल हुसैन अट्ठाईस, मेहंदी हसन थर्टी रन, अमीमुल इस्लाम दो, तस्कीन अहमद किए हुए थे आठ रन। बात कर लेंगे पाकिस्तान की तरफ गेंदबाजी में तो मोहम्मद नवाज ने चार ओवर में सत्ताईस रन देके एक विकेट लेते, हसन अली चार ओवर बाईस रन तीन विकेट, मोहम्मद वसीम जूनियर चार ओवर चौबीस रन दो विकेट, हरीस रऊफ चार ओवर तैंतीस रन जीरो विकेट, सदाब खान चार ओवर बीस रन एक विकेट। अब दोस्तों बल्लेबाजी में बात कर लेंगे तो टॉप ऑर्डर फ्लॉप चले गए थे, फखर जमान ने किए थे थर्टी फोर रन, इसके अलावा यहाँ से किए थे खुशदिल शाह थर्टी फोर, सदाब खान ट्वेंटी वन और मोहम्मद नवाज ने किए हुए थे अठारह रन। अगर हम बात कर लेंगे बांग्लादेश की गेंदबाजी में तो इधर से दोस्तों मेहंदी हसन ने चार ओवर में सत्रह रन देके एक विकेट लिया हुआ था, तस्कीन चार ओवर इकतीस रन दो विकेट, पेस के लिए जाना जाता है दोस्तों। उसके अलावा आपको मिश्रण में मुस्तफिजुर रहमान, रहमान दिख जाएंगे, क्योंकि आपको मालूम होगा कि पिच कहाँ का है दोस्तों, बांग्लादेश का। स्पिन को मदद मिलेगी और कटर बॉलर को मदद मिलती है, तो मुस्तफिजुर रहमान आपको आमतौर पे मिनिमम एक विकेट निकाल के तो देंगे ही। शरीफुल इस्लाम चार ओवर इकतीस रन एक विकेट, महमदुल्लाह तीन ओवर उन्नीस रन जीरो विकेट और अमीमुल इस्लाम दो बॉल छः रन जीरो विकेट। अगर डेथ बॉलिंग की बात कर लें तो बांग्लादेश की तरफ से आपको नजर आ जाएंगे एक तो मुस्तफिजुर रहमान और दूसरा आपको नजर आ जाएंगे शरीफुल इस्लाम। और वहीं दोस्तों अगर हम बात कर लेंगे पाकिस्तान की तरफ से तो पाकिस्तान से तरफ से आपको ये देखना पड़ेगा कि कौन कौन खेल रहा है। अगर दोस्तों हसन अली, और हरिस रऊफ और शाहीन आफरीदी तीनों खेलता है तो आपको डेथ में नजर आ जाएंगे हरिस रऊफ और शाहीन आफरीदी। अगर दोस्तों यहाँ से हसन अली और हरिस रऊफ खेलते हैं तो हरिस रऊफ कांस्टेंट है, इसके अलावा जो खेलेंगे वो डेथ में डालेंगे हसन अली और शाहीन शाह अफरीदी में से। अब मैच नंबर टू की बात कर ले तो यहाँ पे दोस्तों बांग्लादेश ने खड़ा किए थे सिर्फ 108 रन, यहाँ पे नईम ने किए थे दो और शंतो ने खेलते बेहतरीन चालीस रन की इनिंग, आफिफ हुसैन बीस, महमूदुल्लाह बारह, नूरुल हसन ग्यारह, मेहंदी हसन तीन, आमिमुल इस्लाम आठ रन और तस्कीन अहमद की बस दो रन। बात करेंगे गेंदबाजी में तो शाहीन आफरीदी ने चार ओवर पंद्रह रन देकर दो विकेट लिया हुआ था और दोस्तों इनका एक एल बी डब्ल्यू मिस भी हुआ था, तो आमतौर पे आपको शाहीन आफरीदी का यहाँ पे तीन विकेट दिख सकता था। अब तीन विकेट दिखता तो आपके अपोनेंट के कैप्टन बीसी में से एक होते शाहीन आफरीदी। उसके अलावा मोहम्मद वसीम जूनियर तीन ओवर नौ रन एक विकेट, शोएब मलिक दो ओवर सोलह रन जीरो विकेट, हरीश रऊफ तीन ओवर तेरह रन एक विकेट, सदाब खान चार ओवर बाईस रन एक विकेट, नवाज चार ओवर पच्चीस रन एक विकेट। आजुब की बात होती है तो मोहम्मद नवाज ने पिछले मैच में बारह से लेकर सोलह के बीच में दोस्तों तीन ओवर डाल दिए थे, तो इसका मतलब है कि नवाज को जो है यहाँ पे अच्छे खासे स्पेल नीचे भी मिल सकती है, ऊपर भी मिल सकती है। अगर यहाँ से पाकिस्तान की पहले बल्लेबाजी आती है तो दोस्तों नवाज और सदाब खान आपके लिए कैप्टन वीसी के बेस्ट कंटेंडर में से एक बन जाएंगे। अब चलिए दोस्तों देख लेते हैं अपना dream11 का टीम। ये एक बात ध्यान रखिएगा कि बस ये डेमो टीम है, फाइनल टीम आपको चेंजेस दिख सकते हैं आफ्टर टॉस, क्योंकि बड़े प्लेयर चेंजेस हो सकते हैं। और टॉस के बाद अगर मान लो कि बांग्लादेश की पहले गेंदबाजी आती है तो मुस्तफिजुर रहमान और दोस्तों शरीफुल इस्लाम ये सब हमारी टीम में जरूर रहेंगे। फिलहाल मैंने विकेट कीपर सेक्शन से मोहम्मद रिजवान को लिया हुआ है। इसके अलावा बैटिंग में बात कर लेंगे तो बाबर आजम मेरे फर्स्ट पिक बनेंगे। इसके अलावा फ़खर जमान आपके लिए अच्छे खासे पिक बनते हुए मुझे दिखाई दे रहे हैं। लेकिन अब देखो यहाँ पर टर्म्स एंड कंडीशन क्या बन रहा है। अगर यहाँ से पाकिस्तान पहले बल्लेबाजी करेगी तो हम लोग फ़खर जमान को लेकर सोच सकते हैं, अदरवाइज दोस्तों हम लोग सोच भी नहीं पाएंगे इसको लेकर, ठीक है। हम लेके जाएंगे सबसे पहले ऑलराउंडर सेक्शन से अपने टीम में मेहंदी हसन को, दूसरा सदाब खान को, तीसरा हम लोग लेके जाएंगे अपने टीम में मोहम्मद नवाज को। बॉलिंग में बात कर लेंगे तो आपके लिए बेस्ट पिक बन जाएगा शाहीन आफरीदी। इसके अलावा हारिस रऊफ को हम लोग ड्रॉप नहीं करेंगे, डेथ में गेंदबाजी डालते हैं, इस बात को याद रखिएगा। इसके अलावा हसन अली खेलते हैं तो हम लोग जरूर ट्राई करेंगे, फिलहाल अगर मान लो कि नहीं खेलते हैं तो हम लोग इसको ड्रॉप करके जाएंगे। ये बात याद रखिएगा कि हसन अली अगर खेलती है तो भाई सब किसके जगह खेलेंगे, या तो ये ड्रॉप करेंगे अफरीदी को, या फिर हो सकता है कि हरीश रऊफ को ये लोग का रेस्ट दे दे, क्योंकि पहले मैच में अफरीदी को दिया, दूसरे में हसन अली को दिया, तीसरे में दोस्तों मुझे लग रहा है कि हरीश रऊफ को ये लोग रेस्ट दे सकता है। ये मेरा फिलहाल बॉलिंग कॉम्बिनेशन है, मैं पांचों बॉलर के साथ जाऊंगा। इसके अलावा मैं जो बैटिंग में ट्राई करने वाला हूं दोस्तों वो मैं ट्राई करूंगा इधर से महमूदुल्लाह को, और मैं फिर से नईम शेख के ऊपर अपना विश्वास दिखाने वाला हूं, क्योंकि मुझे लगता है कि नईम शेख आपके लिए एक पैकेट के रूप में काम कर सकता है, क्योंकि टैलेंट की तो भाई बकदरी बात हटा दो, इसके पास हमने टैलेंट तो इसके पास भरा पड़ा है। अब देखो अगर यहाँ से बांग्लादेश, सुनिएगा बात को ध्यान से, पहले बल्लेबाजी करेगी तो हम लोग अफीफ हुसैन को अपने टीम में ट्राई कर लेंगे। अगर बांग्लादेश पहले गेंदबाजी करेंगी दोस्तों तो हम लोग यहाँ से ट्राई कर लेंगे अपने टीम में मुस्तफिजुर रहमान को। इसके बाद हम लोग मोहम्मद वसीम की जगह पे ट्राई कर लेंगे शरीफुल इस्लाम को, और उस कंडीशन में हम लोग ट्राई कर लेंगे नईम शेख के जगह पे फ़खर जमान को। इस बात को आप लोग याद रखिएगा। हम लोग क्रेडिट को मैनेज कर लेंगे, उसको आप, उसके लिए आप लोग को चिंता नहीं करना है। फिलहाल आप लोग बस ये समझो कि नईम शेख और यहाँ से हम लोग लेके जाएंगे अपनी टीम में किसको भाई साहब, यहाँ से हम लोग वसीम को लेंगे और नो क्रेडिट में या तो आप लोग मुस्तफ़िजुर रहमान को ट्राई कीजिए या फिर ट्राई कीजिए अफीफ हुसैन को। फिलहाल मैंने अपनी टीम में अफीफ हुसैन को जगह दिया हुआ है। अब टीम प्रीव्यू को लेकर बात कर लें तो विकेट कीपर में मैंने मोहम्मद रिजवान को लिया है। फिर बैटिंग में महमदुल्ला, बाबर आजम, नईम शेख को मैंने ट्राई किए हुए हैं। ऑलराउंडर से दोस्तों मेहंदी हसन, सदाफ खान, मोहम्मद नवाज, आफिफ हुसैन को मैंने ट्राई किए हैं। बॉलिंग से साइंस आफरीदी, हरीश रॉफ और मोहम्मद वसीम को मैंने अपनी टीम में जगह दिए हुए हैं। अब सुनिएगा सबसे इंपॉर्टेंट और लॉजिकली बातें। अगर इस मैच में सुनिएगा ध्यान से बांग्लादेश की पहले बॉलिंग आ जाए तो आपके लिए ये मैच जो है ना स्पोर्ट्सी और इलेवन चैलेंजर्स के लिए सबसे बेस्ट बन जाएगा। आंख बंद करके मैं बोल दूंगा कि भाई इन्वेस्टमेंट है कर दो। क्यों मैं कह रहा हूँ ना, आप क्या करोगे उस कंडीशन में, आप अपनी टीम से नईम शेख, महमदुल्ला और आफिफ हुसैन तीनों को ड्रॉप कर दोगे। आप लेके किसको जाओगे अपनी टीम में, वो मैं आप लोग को दिखाता हूँ। मैं आप लोगों को जब भी दिखा रहा हूँ स्पोर्ट्सी और इलेवन चैलेंजर्स पे, वो अगर बांग्लादेश की पहले गेंदबाजी आती है तभी ट्राई करना आप सभी को। दोस्तों यहाँ पे आपको आने विकेट कीपर सेक्शन में हम लोग जो है सिर्फ रिजवान को ट्राई करेंगे, बैटिंग से सिर्फ वर्सेस बाबर आजम को। इसके बाद ऑलराउंडर से हम लोग ट्राई करेंगे सदाब खान, मेहदी हसन, इसके अलावा मोहम्मद नवाज को। बॉलिंग में हरीश रऊफ, शाहीन आफरीदी, मुस्तफिजुर रहमान, तस्कीन अहमद, इसके अलावा हम लोग ट्राई कर लेंगे मोहम्मद वसीम को। और दोस्तों यहाँ से आपको साढ़े बारह क्रेडिट है, आपको एक ट्राई करने पड़ेंगे, शरीफुल इस्लाम को हम लोग ट्राई कर लेंगे। लेकिन ध्यान से सुनिएगा इस बात को, अगर बांग्लादेश की पहले बॉलिंग आती है तो हम लोग इस टीम के साथ इन्वेस्टमेंट हाई करेंगे। कहाँ पे दोस्तों, स्पोर्ट्सी और इलेवन चैलेंजर्स पे। कैप्टन वीसी जो कि सबसे इंपॉर्टेंट सेक्शन है उसको लेकर बात कर लें। उससे पहले मैं आप सभी से एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा। दोस्तों अभी जो आप वीडियो को देख रहे हो उसको थोड़ा सा स्क्रॉल करना है। जैसे ही आप थोड़ा स्क्रॉल करोगे आपको यहाँ पे दिख जाएंगे सब्सक्राइब, इसके ऊपर क्लिक करके आप सभी को सब्सक्राइब कर लेना चैनल को और बेल आइकन पे दबा के ऑल कर लेना है। इससे बेनिफिट क्या होगा, मैं जो भी वीडियो दूंगा सबसे पहले आपके पास पहुंच जाएगा और जितना पहले आप वीडियो देखोगे उतना आपको मिनी जीएल जीएल में आराम से टीम लगाने में फ़ायदे मिलेंगे। उसके अलावा दोस्तों आपको यहाँ पर लाइक सेक्शन दिखेंगे तो इसके ऊपर क्लिक करके तो आप लोग को लाइक कर ही देना है। साथ में आने कमेंट सेक्शन में प्यारा सा दोस्तों आप लोग को कमेंट कर देना है, जो भी आप लोग को लगे, ठीक है, वो कमेंट कर दीजिएगा। और सबसे टॉप कमेंट में देखिएगा मैं अपना टेलीग्राम चैनल का लिंक दे देता हूँ, इसके ऊपर क्लिक करके आप लोग टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो जाइएगा। सबसे टॉप में मैं आप लोगों को जो है लास्ट के दस मिनट में अपना कैप्टन वीसी भी लिख के देता हूँ, तो इसको आप लोग को जाके एक बार जरूर देख लेना है, जिस मैच का जो भी वीडियो रहेगा उसमें। अब दोस्तों कैप्टन वीसी को लेकर बात कर लें तो अगर यहाँ से पाकिस्तान की पहले बैटिंग आएगी तभी हम लोग ये ऐसा टीम लेके जाएंगे, क्योंकि मैंने आप लोगों को पहले ही बोल रखे हैं। तो उस कंडीशन में हम लोग कैप्टन देंगे सदाब खान को और वीसी देंगे दोस्तों मोहम्मद नवाज को। ध्यान से सुनिएगा, पाकिस्तान बैट फर्स्ट की ये बात हो रही है। मैं तो वैसे पाकिस्तान अगर बैट फर्स्ट करती है कल तो आंख बंद करके इन्वेस्टमेंट हाई चेप दूंगा, वो मेरे ऊपर आप छोड़ दो, क्यों मैं बोल रहा हूँ ऐसा, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग कैप्टन देंगे नवाज को, सदाब को, और वीसी दोस्तों देंगे यहाँ से कहाँ चलेगी भाई सब सदाब, इसको कैप्टन और नवाज को मैं वीसी दे दूंगा, ठीक है। ये मेरा टीम बन जाएगा फाइनल।
स्पोर्ट्सी प्लस इलेवन चैलेंजर्स के लिए इफ पाकिस्तान बैट फर्स्ट। अब दोस्तों अगर हम बात कर लेंगे dream11 जैसे एप्लीकेशन पे, जहाँ हमको हमको ये लग रहा है कि अगर मान लो कि पाकिस्तान की पहले बॉलिंग आती है, हमको तो दोनों चीज़ सोच के चलना पड़ेगा ना, तो हम लोग इस टीम के साथ खेलेंगे, ठीक है। वहाँ पे हम लोग कैप्टन देंगे अपनी टीम का रिजवान को, और वीसी दोस्तों हम लोग या तो देंगे शाहीन अफरीदी को, या फिर हरीश रऊफ को, या फिर दोस्तों सदाब खान, या फिर सबसे हटके बाबर आजम को, क्योंकि दुनिया इसको भूल रही है और इसके बल्ले से मुझे लग रहा है कि बहुत जल्द एक अच्छा खासा स्कोर आपको देखने को मिल सकता है। तो मैंने कैप्टन यहाँ से दे दिया है अपनी टीम में रिजवान को, और वीसी मैंने दिए बाबर आजम को, और इस टीम को मैं सेव कर लेता हूँ। टॉस के बाद दोस्तों मैं टेलीग्राम पे आप लोग को जो है फाइनल वाली चीज़ें सब बोल दूंगा कि क्या करना है नहीं करना है। बाकी आप लोग को ये मैच जो है एक्शंस 22 पे भी दिख जाएगा, तो वहाँ पे जाइए बाई सेल मल्टी वगैरह पे कीजिए। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों के पास क्रिकेट का ठीक ठाक नॉलेज है, अच्छा खासा नॉलेज है, तो आप लोग वहाँ पे अच्छा खासा अर्न कर सकते हो। बाकी उम्मीद करते हैं आप लोग को वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर दोस्तों अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, एंजॉय कीजिए, अच्छा खासा विन कीजिए।